हाय स्टूडेंट्स, इलेवेंथ इस बच्चे जर्नल हमने किया था लास्ट क्लास में और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आज आप करोगे ledger. बच्चे कोई छोटी मोटी चीज तो है नहीं ledger, और ऐसा भी नहीं है कि छोटी मोटी देर में हो भी जाएगा। टाइम कंज्यूमिंग है, समझने की बातें हैं, सब कुछ बहुत अच्छा है ledger में, और बिना जर्नल के ledger आप नहीं कर पाओगे, ये भी बात पक्की है। तो आपको कॉन्टिन्यूअस एक फोकस बनाना पड़ेगा मेरे साथ साथ, और मैं एक ही क्वेश्चन आपको ledger का अभी कराऊँगा और उसमें बातों को अच्छे से समझा दूँगा। और बस आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन को थ्रू आउट लगातार देखना है, अच्छे से समझना है। तो स्टार्ट करते हैं बेटा। क्वेश्चन है प्रिपेयर जर्नल एंड ledger. वैसे ऐसे बोलेगा pass journal entry and prepare ledger account. वो तो खैर बाद की बात है, क्वेश्चन क्या बोलेगा क्या नहीं, that is different thing, वो हम एक अलग तरीके से कंसीडर कर लेंगे, उसमें उसमें ऐसा कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बनाते हैं बेटा एक क्वेश्चन। जनवरी फर्स्ट को कैश इन हैंड दे रखा है तीन लाख, कैश एट बैंक दे रखा है दो लाख, डेटर्स में एक दे रखा है राम एक लाख, एक दे रखा है संजय एक लाख पचास हजार। फिर क्रेडिटर्स मोहन एक लाख, विजय पचास हजार, और फिर कैपिटल पाँच लाख। ये जनवरी एक को आपको बैलेंसेस दिए हुए हैं। फर्दर पूरे महीने में क्या क्या हुआ, जनवरी थ्री को purchase goods for cash rupees पचास हजार, जनवरी सेवन को paid to Ram, sorry received from Ram rupees ninety five thousand in full settlement.
जनवरी टेन को पेड ऑफिस रेंट रुपीज बीस हजार बाय चेक, बाय चेक बीस हजार का रेंट चेक से पे किया। जनवरी सोलह को पेड सैलरीज रुपीज चालीस हजार। जनवरी उन्नीस purchased goods from Sanjay Vijay for rupees forty thousand. जनवरी बीस को paid to Mohan rupees ninety eight thousand in full settlement. जनवरी तेईस पेड टू विजय रुपीज साठ हजार। जनवरी सत्ताईस रिसीव्ड फ्रॉम संजय रुपीज एक लाख। जनवरी उन्नीस sold goods to Sanjay rupees बीस हजार ट्वेंटी नाइन। जनवरी थर्टी रिसीव्ड कमीशन रुपीज दस हजार। जनवरी इकतीस withdrawn for personal use rupees दस हजार और जनवरी इकतीस को ही डिपॉजिटेड इनटू बैंक रुपीज तीस हजार। तो कुल मिला के एक बड़ा क्वेश्चन मैंने आपके सामने बनाया बेटा। तो आपने बच्चे ये क्वेश्चन देखा, इस पूरे क्वेश्चन का हमें बनाना है ledger और जर्नल। ये जो जनवरी फर्स्ट का बैलेंस गिवन है बेटा, जनवरी फर्स्ट का जो ये बैलेंस गिवन है, ये क्या बताता है? एक जनवरी को मेरे पास तीन लाख कैश है, बैंक में दो लाख है। ये बताता है कि जब पिछला मंथ एंड हुआ होगा तो सारा कैश लेने देने के बाद कितना कैश हुआ होगा इनके पास? तीन लाख। बेटा जो कल के दिन क्लोजिंग है वो अगले दिन का ओपनिंग वही तो होता है।
जब आप यहां पूरे महीने का देखो, शुरू में तीन लाख कैश है जैसे, फिर जो भी कैश आया गया सब एड लेस कर लोगे तो इकतीस जनवरी को तुम्हें इस महीने का कैश मिल जाएगा क्लोजिंग का। तो जो इस महीने का क्लोजिंग है एक फरवरी के दिन वही कैश ओपनिंग कैश बनेगा कि भाई आज मेरे पास इतना कैश है पिछले महीने का हिसाब किताब करने के बाद। आप ये बात समझ रहे हो? ये जितने भी नाम है बेटा सबके अकाउंट बनेंगे, जैसे cash in hand, cash at bank, Ram, Sanjay, सबके अकाउंट बनेंगे। कैसे बनता है ledger? Cash account, date, particular, JF, amount, date, particular, JF, amount. Cash account है। इस कॉलम का नाम है डेट, इसका नाम है पर्टिकुलर, ये जेएफ है, ये अमाउंट है। डेट, पर्टिकुलर, जेएफ, अमाउंट। ये डेबिट साइड होती है, ये क्रेडिट साइड। कैश हो गया, फिर बैंक अकाउंट बनेगा, सेम कॉलम। बैंक के बाद डेटर था हमारा राम, सेम कॉलम। राम के बाद एक डेटर था हमारा संजय। बच्चे इसे पढ़ने का जो सच में मजा है ना, वो तो बोर्ड पर ही होता है, लेकिन अब मैं क्या करूं, आप मेरे साथ नहीं हो तो मुझे ये ऐसे ही पढ़ाना पड़ेगा। लेकिन इसे पढ़ने का मजा बोर्ड पर ही होता है क्योंकि पूरा क्वेश्चन सामने होता है बेटा। अब ये तो चार अकाउंट बन गए। इसके बाद राम संजय के बाद आप देखो मोहन है, मोहन का अकाउंट बनेगा, वही date, particular, JF, amount, date, particular, JF, amount. Mohan के बाद विजय का अकाउंट बनेगा, date, particular, JF, amount, date, particular, JF, amount. फिर एक कैपिटल का अकाउंट बनेगा। तो ये अकाउंट तो बनने तय हैं, जिन जिन के बैलेंसेस आपको दिए हैं वो अकाउंट तो सभी बनने तय हैं। अच्छा जी, अब मैं इसे हटा दूं जरा, मुझे ये पेजेस भी हटाने पड़ेंगे, सब यूज्ड पेजेस हैं। चलिए अब आप ध्यान दो, अब जो बताऊंगा बहुत ध्यान से समझना।
जो ओपनिंग बैलेंस होते हैं, जो ओपनिंग बैलेंस होते हैं उन्हें बोलते हैं बैलेंस बीडी। बीडी का मतलब है ब्रॉट डाउन, बीडी का मतलब है ब्रॉट डाउन, जो महीने के शुरू में आप लेकर आए, ब्रिंग किया। जो क्लोजिंग बैलेंस होते हैं उन्हें बोलते हैं बैलेंस सीडी। सीडी का मतलब कैरिड डाउन, सीडी का मतलब कैरिड डाउन। ये बात ध्यान रहेगी। ओपनिंग बैलेंस को बोला जाएगा बैलेंस बीडी और क्लोजिंग बैलेंस को बोला जाएगा बैलेंस सीडी। अगली बात पे ध्यान दो, एसेट्स का जो ओपनिंग बैलेंस होता है, एसेट्स का जो ओपनिंग बैलेंस होता है वो हमेशा डेबिट साइड में लिखा जाता है, वो हमेशा डेबिट साइड में लिखा जाता है। और एसेट्स का जो क्लोजिंग बैलेंस होता है वो हमेशा क्रेडिट साइड में लिखा जाता है, वो हमेशा क्रेडिट साइड में लिखा जाता है। इतनी बात याद रहेगी आपको। एसेट्स का ओपनिंग बैलेंस डेबिट साइड में और क्लोजिंग बैलेंस होता है क्रेडिट साइड में। तो इसके जस्ट ऑपोजिट लायबिलिटी का ओपनिंग बैलेंस क्रेडिट साइड में होता है और क्लोजिंग बैलेंस डेबिट साइड में होता है। ओपनिंग बैलेंस क्रेडिट साइड में होता है और क्लोजिंग बैलेंस डेबिट साइड में होता है। ये बात आप नहीं भूलोगे, तो ये बातें आपको याद रखनी है। हाँ सर, हम याद रखेंगे। तो बच्चों, हमने जो इतने अकाउंट बनाए हैं, ये कैश का, बैंक का, हमें सबके ओपनिंग बैलेंस तो दिए थे। जैसे जनवरी 1 को कैश था 3 लाख, तो कैश एसेट्स है, एसेट्स का ओपनिंग बैलेंस डेबिट की तरफ लिखना है। मैंने कहा है एसेट्स का ओपनिंग बैलेंस किधर लिखना है, डेबिट साइड में, और ओपनिंग बैलेंस को क्या बोलते हैं, बैलेंस बीडी। तो आप क्या लिखोगे बेटा, डेबिट साइड का एक रूल होता है, टू लिखते हैं, क्या लिखते हैं, टू, और क्रेडिट साइड में लिखते हैं बाय। लेकिन आजकल की जो लेटेस्ट अकाउंटिंग है वो इसको नहीं बोलती है, तो आपका मन करे लिख लेना, ना करे मत लिखना, मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपके स्कूल वाले वही पुराना घिसा पेटा मेथड यूज करते हैं, तो वो टू बाय लिखते होंगे। तो टू बैलेंस बीडी हो गया क्योंकि एसेट्स है। बैंक भी एसेट्स है 2 लाख, ये भी इधर आ जाएगा जनवरी 1 को टू बैलेंस बीडी।
राम डेटर है, ये भी एसेट्स है। जनवरी फर्स्ट को to balance BD. Sanjay debtor है, ये भी आ जाएगा जनवरी फर्स्ट को टू बैलेंस बीडी डेढ़ लाख। फिर मोहन तो क्रेडिटर है और लायबिलिटी का क्लोजिंग बैलेंस इस साइड लिखना है आपको, क्योंकि मोहन क्रेडिटर है, लायबिलिटी और लायबिलिटी का क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट साइड में लिखना है। नाम बीडी है, ओपनिंग बैलेंस को बोलते बीडी ही है। विजय भी क्रेडिटर है, ओपनिंग बैलेंस क्रेडिट में लिखना है और ओपनिंग बैलेंस को बीडी ही बोलते हैं, पचास हजार। और कैपिटल तो लायबिलिटी होती ही है, तो जनवरी फर्स्ट को बाय बैलेंस बीडी पांच लाख। बच्चे कैपिटल को ना आप छह लाख कर लेना क्वेश्चन में, कैपिटल को आप छह लाख कर लेना। ये मैंने क्वेश्चन में बदल दिया, छह लाख कर दिया। ठीक है बेटा, हाँ सर ये बात तो ठीक है। चलो जी, ये हो गए हमारे बैलेंस बीडी के काम। अब आपको ये सारी जर्नल करनी पड़ेंगी जो ड्यूरिंग द मंथ हुई है, जो ड्यूरिंग द मंथ ट्रांजैक्शन हुई है, आपको ये सारी जर्नल करनी पड़ेंगी। जैसे जनवरी तीन को देखो जर्नल का फॉर्मेट पता है आपको, date, particular, L F, debit, credit. जनवरी तीन को परचेज करे गुड्स कैश में पांच हजार, इसकी एंट्री क्या होती है, परचेजेस डेबिट टू कैश पांच हजार। मैं नरेशन नहीं लिखूंगा। फिर जनवरी सेवन को रिसीव करें नाइन्टी फाइव थाउजेंड, ये बेटा पचास हजार के, रिसीव करें नाइन्टी फाइव थाउजेंड किससे, राम से, फुल सेटलमेंट में। और जब ये वर्ड होता है फुल सेटलमेंट तो डिस्काउंट छुपा होता है। अब राम से लेने थे एक लाख और दे गया नाइन्टी फाइव थाउजेंड फुल सेटलमेंट में, तो जरा एंट्री देखना आप, cash account debit ninety five thousand, discount allowed debit five thousand और टू राम एक लाख। फिर जनवरी ten paid office rent by cheque, paid office rent by cheque, तो रेंट की एंट्री क्या होती है, रेंट डेबिट, अब चेक से पे किया है तो to bank, rent debit to bank, कितना, बीस हजार।
फिर जनवरी 16 को सैलरी पेड करी चालीस हजार, कैश में करी होंगी। जनवरी 16 को सैलरीज पेड करी तो सैलरीज डेबिट टू कैश चालीस हजार। जनवरी 19 को परचेज करे विजय से चालीस हजार की गुड्स, 19 को विजय से परचेज करे तो एंट्री होगी परचेज डेबिट टू विजय चालीस हजार के गुड्स, ठीक है जी। जनवरी 20 को मोहन को 98,000 दे दिए फुल सेटलमेंट में, जिस मोहन को एक लाख देने थे 98 दे दिए, तो दो का डिस्काउंट मिल गया। एंट्री देखो जरा, मोहन डेबिट टू कैश और टू डिस्काउंट रिसीव। एक लाख का मोहन था, 98 दे दिए, टू का डिस्काउंट। जनवरी 23 को विजय को साठ हजार दे दिए, विजय डेबिट टू कैश साठ हजार। जनवरी 27 को संजय से एक लाख मिल गए, कैश डेबिट टू संजय एक लाख। जनवरी 29 को संजय को फिर सामान बेच दिया बीस हजार रुपए का। संजय से बड़ी अच्छी दोस्ती है, पैसे दे गया था ना, विश्वास हो गया उसके ऊपर, तो फिर से बेच दिया बीस हजार का सामान। जनवरी 30 को कमीशन मिला दस हजार रुपए का, cash account debit to commission दस हजार रुपए का। और जनवरी 31 को ड्राइंग करी पर्सनल यूज के लिए दस हजार रुपए, उसकी एंट्री ड्राइंग टू कैश। और इसी दिन एक काम और हुआ, बैंक में तीस हजार रुपए जमा कराए, उसकी entry bank debit to cash तीस हजार। तो इस पूरे महीने में इस तरह के लेन देन हुए, इस पूरे मंथ्स में हमारे इस तरह के लेन देन हुए बेटा। अब आप ये बताओ, यहाँ भी कैश गया है, यहाँ कैश आया है, यहाँ गया है, तो हमें टोटल वोटल तो करना पड़ेगा कि सात महीने के एंड में कितना बचा। अब इन सारी जर्नल को हमें उन अकाउंट्स में पहुंचाना है। देखो जरा ध्यान देना, इन सारी जर्नल को हमें इन अकाउंट में पहुंचाना है। दूसरी बात, जो जो नाम आए सबके अकाउंट बनेंगे। यहाँ है परचेज टू कैश, तो परचेज का भी अकाउंट बनेगा और कैश का भी। कैश का तो ऑलरेडी बना चुके हो, परचेज का बनेगा। यहां डिस्काउंट अलाउड आ रहा है, इसका बनेगा। तो जितने भी नाम है सबके अकाउंट तो बेटा बनेंगे ही बनेंगे। तो कैपिटल तक ही तो लाइन खींची थी आपने, अब किसके लिए लाइन खींचेगी? परचेज अकाउंट के लिए। परचेज अकाउंट की लाइन खींच गई। पोस्ट बाद में करूंगा, इनकी पोस्टिंग बाद में करूंगा, पहले सबकी लाइन ही खींच लूं मैं ठीक से। डिस्काउंट अलाउड और रेंट के लिए भी लाइन खींचेंगे, डिस्काउंट अलाउड, रेंट का भी अकाउंट बनेगा जी। सैलरीज, सैलरीज के बाद परचेज है, विजय है, मोहन है, कैश डिस्काउंट रिसीव्ड नया नाम आया। डिस्काउंट रिसीव्ड के बाद विजय हो गया, कैश हो गया, संजय, सेल, सेल नया नाम आया, सेल, कमीशन, ड्राइंग, सेल नया नाम आया। अभी बहुत बड़ी क्लास है बेटा। सेल नया नाम आने के बाद कमीशन एक नया नाम आया, कमीशन के बाद ड्राइंग से एक नया नाम आया। चलो जी, ये वो सारे नाम हैं जिनके हमें अकाउंट बनाने हैं। देख रहे हो आप कितने सारे अकाउंट बन रहे हैं, इतने सारे अकाउंट बन रहे हैं, बताओ जी बताओ। तो बच्चे बनाने तो पड़ेंगे। एक बच्चा कहता है सर क्या एग्जाम में आता है ये? बेटा इतना बड़ा नहीं आता, छोटा मोटा क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है, लेकिन मेरा मोटिव तो आपको अच्छे से समझाना है, तो मैं आपको सब कुछ समझाऊंगा। अब मैं आपके सामने पोस्टिंग शुरू करूंगा और आपको बहुत अच्छे से समझना है।
बच्चे पहली एंट्री है परचेज डेबिट टू कैश। क्या एंट्री है? Purchase debit to cash. अब इसमें परचेज हुआ है डेबिट और कैश हुआ है क्रेडिट। परचेज हुआ है डेबिट और कैश हुआ है क्रेडिट। तो परचेज के डेबिट में ही डालना है, परचेज के डेबिट में ही डालना है। आप कहां है परचेज अकाउंट आपका? ये रहा बेटा परचेज अकाउंट, ये रहा परचेज अकाउंट। जनवरी तीन की एंट्री थी, किस नाम से डालोगे? टू कैश के नाम से। किस नाम से डालोगे? टू कैश के नाम से। बच्चे कोई भी अकाउंट जब बनाओगे, कोई भी अकाउंट जब बनाओगे उसमें उसका नाम नहीं लिखा जाता, ये बात याद रखना। तो परचेज के डेबिट में टू कैश गया। अब बच्चे यहां कैश क्रेडिट हो रहा है ना, कैश भी तो जा रहा है पचास हजार, तो कैश के क्रेडिट में जनवरी थ्री, कैश के क्रेडिट में लिखना है बाय परचेज। क्या लिखना है? बाय परचेज पचास हजार। मेरी बात समझे? और समझो, और समझो। चलो अभी इस वाले को बाद में करेंगे, पहले इसको देखो। Rent to bank, rent to bank, तो रेंट डेबिट हो रहा है, रेंट के डेबिट में टू बैंक बीस हजार, रेंट के डेबिट में टू बैंक। कहां है जी रेंट का अकाउंट? रेंट का ये रहा। तो जनवरी दस को रेंट के डेबिट में टू बैंक बीस हजार, ठीक है, और बैंक के क्रेडिट में बाय रेंट जनवरी दस को बीस हजार। हाँ सर समझ गए हम। अगला सैलरीज टू कैश, तो सैलरी के डेबिट में टू कैश चालीस हजार, सैलरीज के डेबिट में टू कैश चालीस हजार सोलह जनवरी को, और कैश के क्रेडिट में बाय सैलरीज चालीस हजार, बाय सैलरीज चालीस हजार। ठीक है सर। परचेज टू विजय, तो परचेज के डेबिट में टू विजय चालीस, परचेज के डेबिट में टू विजय चालीस, ये रहा परचेज टू विजय चालीस, तारीख कितनी? उन्नीस। और विजय के क्रेडिट में, विजय के क्रेडिट में बाय परचेज चालीस। समझ रहे हो बेटा? अगली एंट्री, अब मैं ये वाली भी करा दूं, अब आपको समझ में आ गई ना। अब देखो कैश डेबिट 95 से, डिस्काउंट अलाउड डेबिट 5000 से, और राम क्रेडिट एक लाख से। तो कैश के डेबिट में जाने 95, नाम किसका आएगा? राम का, टू राम।
95,000, ये आए थे 7 जनवरी को। और ध्यान देना, डिस्काउंट अलाउड के भी डेबिट में 5,000 जाएँगे राम के नाम से। डिस्काउंट अलाउड, ये रहा सबसे ऊपर डिस्काउंट अलाउड ही है, टू राम 7 जनवरी 5,000। और बेटा राम जी, राम जी के क्रेडिट में बाय कैश और by discount allowed, by cash और बाय डिस्काउंट अलाउड 95 कैश दे गए, 5 का डिस्काउंट जनवरी 7 की एंट्री। अब आपकी ये भी हो गई, ये भी हो गई, ये भी हो गई, ये भी हो गई, ये भी हो गई। अब इस पे आ जाओ, Mohan debit to cash to discount. तो मोहन के डेबिट में 1 लाख जाने हैं, टू कैश इतने के नाम से, टू डिस्काउंट इतने के नाम से। कहां बैठा है मोहन? ये बैठा जी मोहन। तो 20 तारीख को मोहन को टू कैश दे दिए 98,000 और to discount received same date पर हो गया 2,000। 1 लाख का था मोहन। अब आप खुद देखो, कैश के क्रेडिट में 98 डालना चाहिए, बाय मोहन के नाम से नहीं डालना चाहिए। हाँ सर, अब तो हमें आ गया समझ में। तो ट्वेंटी को बाय मोहन के नाम से मैं 98,000 डाल देता हूं, क्या दिक्कत आ गई सर? डिस्काउंट रिसीव में भी तो डालोगे ना 2,000 मोहन के नाम से। हाँ बेटा बिल्कुल डालेंगे, इंटेलिजेंट तो आप तो देखो। लो जी 20 बाय मोहन 20,000। इतनी बातें आपको समझ में आती हैं, ये हमारा हो गया। अब विजय टू कैश, विजय के डेबिट में टू कैश और कैश के क्रेडिट में बाय विजय। हाँ सर, तो कैश के क्रेडिट में बाय विजय 60,000 रुपए दे दिया आपने विजय को 23 तारीख को, और विजय के डेबिट में टू कैश 60,000 रुपए दे दिया आपने। ठीक है बच्चे, अब कैश टू संजय, 1 लाख रुपए है संजय से, तो कैश के तो डेबिट में 27 तारीख को टू संजय 1 लाख, और संजय के क्रेडिट में बाय कैश 1 लाख 27 तारीख। ओप्स ओप्स ओप्स, कहां लिख दिया मैंने, 27 तारीख। 29 को संजय को फिर सेल कर दिया, संजय टू सेल, तो संजय के तो डेबिट में टू सेल के नाम से बीस हजार। और सेल के क्रेडिट में बाय संजय, सेल का है ये बैठा सबसे एंड में चुपचाप, कुछ काम ही नहीं है इसको। ट्वेंटी नाइन्थ, ठीक है बच्चे, बड़ा चल रहा है ना क्वेश्चन, सबसे बड़ी क्लास होगी हमारी आज तक की। अब कैश टू कमीशन, कैश के डेबिट में टू कमीशन दस हजार, और बच्चे कमीशन के क्रेडिट में कहां है कमीशन, ये रहा बाय कैश दस हजार। डेट कितनी है, थर्टीथ। अब इकतीस तारीख को ड्रॉइंग टू कैश, तो ड्राइंग के डेबिट में टू कैश दस हजार, ड्राइंग के डेबिट में टू कैश दस हजार इकतीस जनवरी को, और कैश के क्रेडिट में, कैश के क्रेडिट में बाय ड्राइंग्स दस हजार, बाय ड्राइंग्स दस हजार। और बैंक टू कैश जो जमा कराया तो बैंक के डेबिट में टू कैश तीस हजार, बैंक के तो डेबिट में टू कैश तीस हजार, और कैश के क्रेडिट में बाय बैंक तीस हजार। Thank God sir, general post हो गई बेटा, जनरल पोस्ट हो गई। तो अब आप टोटल कर लो इन सब के, कितना कितना क्या क्या बचा, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपने सही किया या गलत किया। सर किया तो आपने, हाँ बेटा वही मैंने सही किया या गलत किया। आप टोटल करो, तीन पिचानवे दस चार पांच पांच लाख पांच हजार, पांच लाख पांच हजार। ठीक है बच्चे, पांच लाख पांच हजार में से इन सबको माइनस करोगे, इन सबको, क्योंकि ये क्या कैश है जो मेरे पास से गया, तो आपका मिल जाएगा। आपको महीने की लास्ट डेट पे लिखना है, ये जो भी डेट होगी महीने की, क्या डेट है, इकतीस जनवरी। माइनस करने के बाद आपको मिलेगा क्लोजिंग बैलेंस, बैलेंस सीडी बोलेंगे उसको, क्या बोलेंगे, बैलेंस सीडी। तो कितना बचेगा, पचास चालीस नब्बे नब्बे अट्ठानवे एक सौ अठासी साठ दो सौ अड़तालीस और दस दो सौ अट्ठावन दो सौ अट्ठासी और सत्रह, मेरे ख्याल से दो लाख सत्रह हजार बच रहा है बेटा। बच्चे देखो टोटलिंग गलत हो सकती है, मैं थोड़ा स्पीड से करता हूं तो इसलिए टोटलिंग गलत हो सकती है, आप देख लेना। फिर मैं फिर से देख लेता हूं, पांच चार नौ नौ अट्ठाईस चौबीस एक पच्चीस तीन अट्ठाईस दो सौ अट्ठासी और सत्रह तीन सौ पांच, बिल्कुल ठीक लग रहा है मुझे यहां तक। अब इसको आपको क्या करना है, फरवरी फर्स्ट में इस सीडी को बीडी बनाना है, क्योंकि जो आज का कैरी डाउन है कल का ब्रॉड डाउन बन जाएगा। और इस तरीके से आप यहां पर क्वेश्चन को छोड़ेंगे। अब ऐसे इसका टोटल दो तीस इधर, दो तीस में से बीस गए तो इकतीस जनवरी, मैंने बोला ना महीने की लास्ट डेट पर आप लिखेंगे बैलेंस सीडी, कितना बचेगा? दो लाख दस हजार। जो यहाँ क्लोजिंग है उसे फैब वन को आपको बीडी भी बना के दिखाना है, दो लाख दस हजार। राम जी तो खत्म ही हो गए थे, एक लाख थे, पिचानवे वो दे गए, पांच हमने डिस्काउंट दे दिया। संजय जी एक सत्तर इधर, एक लाख ये दे गए थे, तो संजय जी अभी हमारे डेटर कंटिन्यू है सत्तर हजार के, इकतीस जनवरी, और फरवरी वन को टू बैलेंस बीडी अभी सत्तर हजार है। तो एक पेज की टोटलिंग आपकी पूरी हो गई। हाँ सर। मोहन, मोहन खत्म हो गया था, इधर भी एक लाख, इधर भी एक लाख। विजय नाइन्टी थाउजेंड का क्रेडिटर था हमारा, साठ दे गया था विजय, तो तीस तो अभी विजय को देने हैं। देखो बैलेंस सीडी किस साइड आया, अपने आप ही इस साइड आया। मैंने कहा था ना लायबिलिटी का क्लोजिंग बैलेंस डेबिट में आएगा निकल के। और फरवरी वन को इसे आप क्या बना दोगे, ओपनिंग। अब कैपिटल छह लाख है, कोई एंट्री नहीं है बच्चे, तो यही बैलेंस सीडी हो जाएगा छह लाख, इकतीस जनवरी। फिर एक फरवरी को इसे क्या बना देंगे, बैलेंस बीडी। परचेज। अच्छा बच्चे मेरी एक बात सुन लो ध्यान से, जो एक्सपेंस होते हैं और जो इनकम होती है उनमें टोटल ऐसे करके छोड़ देते हैं नब्बे हजार, क्योंकि आप बैलेंस सीडी निकालोगे तो भी नब्बे आएगा, फिर बीडी बनाओगे तो भी नब्बे। तो आपके स्कूल वाले अगर करते हैं नब्बे के बाद सीडी नब्बे बीडी नब्बे बनाए तो ठीक है, नहीं तो मैं सलाह दूंगा आप टोटल करके छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इनमें कुछ मिलेगा नहीं आपको। डिस्काउंट अलाउड कितना है, पांच हजार, तो पांच ही रहेगा। रेंट कितना है, बीस हजार, तो बीस ही रहेगा। सीडी बीडी बनाने का मन करे तो बनाओ, जैसे मैंने कैपिटल में बनाया था, देखो कैपिटल में बीडी था तो मैंने सीडी बनाया फिर बीडी बनाया। आप चाहो तो इनमें बनाओ, लेकिन मैं सलाह नहीं दूंगा क्योंकि स्कूल्स में नहीं बनवाते। फोर्टी थाउजेंड, डिस्काउंट रिसीव कितना हो गया ट्वेंटी थाउजेंड, सेल कितनी हो गई ट्वेंटी थाउजेंड। सर अब तो स्पीड से हो रहा है, हाँ बेटा हो रहा है ना। कमीशन कितना हो गया टेन थाउजेंड, और ड्राइंग्स कितनी हो गई टेन थाउजेंड। सर सर कैसे पता चलेगा कि आपने हमें सही पढ़ाया है? बेटा बिल्कुल पता चलेगा, क्यों पता नहीं चलेगा। अब आपको बनाना है एक ट्रायल बैलेंस। क्या बनाना है? ट्रायल बैलेंस, जो ऐसे बनता है।
जिसमें ये डेबिट साइड होती है और एक क्रेडिट साइड होती है। सर इसे कैसे बनाते हैं? बेटा इसे बनाते हैं दिमाग से। देखो मेरी बात और लिख लेना। सारी एसेट्स, सारे एक्सपेंस, सारे लॉस, ये हमेशा ट्रायल बैलेंस में किस साइड लिखोगे? Debit side. Okay sir. सारी इनकम, कैपिटल, लायबिलिटी, ये ट्रायल बैलेंस में किस साइड लिखोगे? Credit side. Okay sir, आपको ये बात समझ में आ गई? हाँ बच्चे, अब आप देखो जरा, ये बात भूलना मत। अब देखो एक एक करके, कैश एसेट्स है कितना है? दो सत्रह, डेबिट में लिखोगे। कैश इन हैंड था ये दो लाख सत्रह हजार। बैंक एसेट्स है दो दस। आप देखो वैसे भी टोटल डेबिट में ही है, वैसे भी डेबिट में ही तो डेबिट में ही लिखोगे, अदरवाइज एसेट्स है तो डेबिट में ही है। कैश एट बैंक दो दस। राम खत्म हो गया था। संजय सत्तर, डेबिट में डेटर है क्योंकि संजय मेरा, और डेटर एसेट्स होते हैं, तो संजय कितने लेने? सत्तर। एक पेज हो गया। उसके बाद मोहन खत्म हो गया था। विजय तीस लेने हैं, लायबिलिटी क्रेडिट में लिखना है, तीस लेने हैं, लायबिलिटी क्रेडिट में लिखना है। कैपिटल क्रेडिट में लिखनी है छह लाख। परचेज नाइन्टी, परचेज आपका खर्चा होता है ना? हाँ सर खर्चा होता है, तो डेबिट में लिखो ना, फिर होता है खर्चा, तो ये भी हो गया। डिस्काउंट अलाउड पांच हजार, डिस्काउंट अलाउड आपका खर्चा है, आप डिस्काउंट देते हैं पांच हजार। रेंट बीस हजार आपका खर्चा है, आपको रेंट देना पड़ता है। सैलरी चालीस हजार आपका खर्चा, आपके वर्कर को आपको सैलरी देनी पड़ती है। डिस्काउंट रिसीव बीस हजार, रिसीव्ड आपका रिवेन्यू है, ये तो आपको मिलता है बीस हजार। बेटा बीस नहीं था डिस्काउंट रिसीव, दो हजार था, क्योंकि हमने नाइन्टी एट दिए थे एक लाख वाले को, मुझे याद आ गया। और देखो हमारी ना सारी मेहनत खराब हो जाती है, अभी बताऊंगा कैसे हो जाती है। सेल्स बीस हजार, ये भी रिवेन्यू है, ये भी मिलेगा। ये हो गया जी। अब क्या रह गया? अब तो सारा ही हो गया लग रहा है मुझे, बस ये रह गए ऊपर कमीशन दस हजार, कमीशन क्रेडिट साइड में टेन थाउजेंड और ड्रॉइंग्स डेबिट में टेन थाउजेंड।
अब आप टोटल करो, टोटल करो बहुत ध्यान से। दो दो चार सत्रह दस सत्ताईस सत्तर सत्तानवे चार सत्तानवे नब्बे पांच सड़सठ पांच बहत्तर पांच बहत्तर चार दो छह और एक सात। बच्चे ये टोटल आ गया आपका दो सत्रह और दो दस आ गया चार सत्ताईस, चार सत्ताईस सत्तर, चार सत्तानवे, चार सत्तानवे पाँच पाँच दो पाँच बयानवे और बीस, पाँच बयानवे बीस, पाँच बारह, पाँच बारह और चालीस, ये आ गया five sixty two, six sixty two, छह लाख बासठ हजार, छह लाख बासठ हजार, नौ चार तेरह दो पंद्रह एक सोलह सात तेईस चौबीस एक पच्चीस, हाँ जी six lakh sixty two thousand. अब इधर देखो छह लाख छह तीस छह बत्तीस छह फिफ्टी टू और टेन सिक्स सिक्सटी टू। आपकी दोनों साइड मैच करेंगी, आपके ट्रायल बैलेंस की दोनों साइड मैच करेंगे अगर आपने सही किया है तो, और अगर आपने गलत किया है तो आपकी साइड मैच नहीं करेगी। तो अगर मैं वहां उसको ट्वेंटी थाउजेंड ले लेता तो मेरी साइड गलत हो जाती, फिर मुझे ढूंढना पड़ता मैंने कहां गलत किया, तो मुझे टाइम पे याद आ गया था वो तो, और हमारा क्वेश्चन अब हो गया है बेटा। अब मैं उम्मीद करूंगा कि आप ledger के क्वेश्चन करोगे। आपके बुक में क्वेश्चन नंबर सेवन आपको करना है जहीर वाला।